मिलेंगे कैसे, छात्रों की जो कंफ्यूजन है वो दूर होगी कैसे? अब बड़ा सवाल दरअसल यह है कि देश भर में इस परीक्षा को लेकर, इसके परिणाम को लेकर स्टूडेंट्स में गुस्सा है, नाराजगी है, कंफ्यूजन है। वो छात्र अपने भविष्य को लेकर आशंकित है और ये भी सोच रहे हैं कि क्या कोर्ट की दखल के बाद चीजें बेहतर हो पाएंगी। इस कंफ्यूजन में हरियाणा के झज्जर इलाके से हमारे जतिन ने कुछ स्टूडेंट से बात की है, जरा सुनिए क्या कुछ कह रहे हैं इस पूरे मामले को लेकर।
एग्जाम्स में जिन बच्चों को ग्रेस मिला और वो बच्चे अब 720 में से 720 मार्क्स स्कोर कर रहे हैं। आठ बच्चे बहादुरगढ़ के ही हैं, लेकिन बहादुरगढ़ में कुछ ऐसे बच्चे भी हैं जिनका आ, सेंटर जो है वो दूसरे डिस्ट्रिक्ट में था, यानी कि रोहतक में था। वो बच्चे साढ़े छः सौ स्कोर कर पाए हैं, लेकिन उसके बावजूद भी उनका एडमिशन उस टॉप प्रायोरिटी के कॉलेजेस में नहीं हो रहा जिन प्रायोरिटी के कॉलेजेस को आ, ये बच्चे मार्क कर कर अपनी पढ़ाई किया करते हैं। कुछ बच्चे हमारे साथ, उनसे हम बात करेंगे। क्या नाम है आपका?
कोमल।
क्या स्कोर आया आपका?
641।
641। क्या लगता है कि 720 स्कोर करने वाले ही बच्चे 67 हैं, अब कैसे होगा एडमिशन?
सर, इस साल तो जो नीट ने किया है, एनटीए ने किया है, वो सरासर गलत किया है। 641 पे लास्ट ईयर रैंक थी 9000 के around and this year it was like 38,000। तो अगर हमने मेहनत की है एक साल तो हमें उसका फल नहीं मिला। अब हम दोबारा से ड्रॉप कर रहे हैं तो इट्स नॉट जस्टिफाइड। एनटीए ने हमारे साथ गलत किया है और हमें इसका इंसाफ चाहिए।
क्या लगता है कि अगर आपका भी सेंटर बहादुरगढ़ में होता तो आप भी आज 720 स्कोर कर लेते?
यस सर, क्योंकि बहादुरगढ़ वालों को ग्रेस मिला है और उसके अकॉर्डिंग उसके बेसिस पे उनका 720 आए हैं। अगर 650 में मेरा सिलेक्शन नहीं हो पा रहा है तो इट्स जस्ट अ ग्रेस कि उस ग्रेस की वजह से हमारा सिलेक्शन नहीं हो पाया।
जबकि लास्ट टाइम 610 था जो हाईएस्ट गया था हरियाणा में।
यस सर, तो उस टाइम तो उसको कॉलेज मिल रहा था। 641 इज़ अ गुड स्कोर कि मतलब उसमें हमारा सिलेक्शन हो जाता है, अच्छे कॉलेज में मिलता है हमें एडमिशन, बट दिस टाइम हमें नहीं मिल पा रहा। आई होप कि अगर बहादुरगढ़ सेंटर होता तो शायद मुझे मिल ही जाता।
आपका सेंटर कहाँ था?
भिवानी।
भिवानी में था। क्या नाम है आपका?
सर तनु।
क्या स्कोर किया इस बार आपने?
सर मेरा स्कोर है 610।
610। तो क्या लग रहा है कि इतनी मेहनत करने के बाद एडमिशन कहीं अच्छे कॉलेज में हो रहा है?
सर पिछली बार जो कट ऑफ गई थी उसमें 610 में एडमिशन हो गया था, लेकिन इस बार मेरा 610 स्कोर रहा है और मेरा एडमिशन फिर भी नहीं हो पा रहा है। अगर मुझे भी ग्रेस मिली होती तो शायद मेरा एडमिशन हो जाता अच्छे कॉलेज में।
कहाँ था आपका सेंटर?
बहादुरगढ़ था, लेकिन मुझे ग्रेस नहीं मिली।
ऐसा क्यों कि उसी सेंटर के दूसरे बच्चों को मिला ग्रेस, आपको क्यों नहीं मिला?
सर पता नहीं एनटीए ने क्या किया है इस बार, किसी किन्हीं बच्चों को ग्रेस दे दी है, किन्हीं को नहीं दी, किन्हीं के 620 के 720 मार्क्स कर दिए हैं और हमें ग्रेस नहीं मिली।
आपके साथ भी हुआ था कि 15 मिनट कुछ और पहला पेपर दूसरा था, उसके बाद दूसरा पेपर था, या बहादुरगढ़ की किसी और सेंटर में आपका जो एग्जाम कंडक्ट किया गया?
सर हमें पहले दूसरा हमें दो सेट के पेपर दिए गए थे। जो एक सेट था वो तो Q R S T code था जो सबको मिला गया, लेकिन हमें जो मिला वो एम एन ओ पी था।
पाँच मिनट ज़्यादा से ज़्यादा हमारे सेंटर पे वेस्ट हुई थी, उसके बावजूद एनटीए ने इतने ज़्यादा बच्चों को ग्रेस दे दी है और किन्हीं बच्चों को तो ग्रेस भी नहीं दी है।
तो आपने क्या सारे आ, सवाल अटेम्प्ट किए थे या कुछ मिस भी किया था? क्योंकि ये भी सुनने में आ रहा है कि जिन बच्चों ने कुछ जवाब नहीं दिए थे उनको उसके जो ग्रेस मार्क्स दिए गए हैं।
सर मैंने फाइव क्वेश्चंस छोड़े थे और बाकी जो मैंने किया उसमें मेरा सिक्स टेन स्कोर बन रहा था।
तो।